Hi friends, SV curious में आप सभी का स्वागत है। आइए हम आज आपको क्लास ट्वेल्थ की कक्षा बारह की english बुक जो एनसीईआरटी बेस्ड है, इसमें फ्लेमिंगो जिसमें प्रोज एंड पोएट्री शामिल है, विस्टास सप्लीमेंट्री रीजर शामिल है, उसका हम उस पूरी किताब को आपको पढ़ाएंगे। उसके आज पहले अध्याय को, पहले चैप्टर को आज पढ़ना शुरू करते हैं। उसका पहला चैप्टर है the last lesson, जिसका अर्थ होता है अंतिम अध्याय। अंतिम अध्याय ये चैप्टर का नाम है। इसको लिखने वाले हैं अल्फोंस daudet. अल्फोंस daudet हैं। ये daudet पढ़ा जाएगा। ये फ्रांस भाषा का शब्द है, वहाँ की बोलचाल है, इसलिए उससे प्रभावित शब्द है, जो कि उच्चारण में, लिखन लिखावट में और उच्चारण में आपको काफ़ी भिन्नता दिखाई दे रही होगी। daudet में ये लिखा कुछ और है, पढ़ा जा रहा है, उच्चारण इसका कुछ और हो रहा है। अब आगे बात करते हैं about the author. About the author का मतलब अबाउट मीन्स बारे में, द ऑथर लेखक के, लेखक के बारे में, इसका अर्थ होगा लेखक के बारे में। लेखक के बारे में जानकारी दी गई है, क्या उनका क्या बैकग्राउंड रहा है, उनकी क्या पृष्ठभूमि रही है, वो कौन थे, इनका छोटा सा परिचय है। तो दिया है Alphonse daudet 1840 to 1897 was a French novelist and short story writer. Alphonse daudet, इनका ये जीवन काल दिया है उन्नीस सौ अठारह सौ चालीस से अठारह सौ सत्तानवे इनका जीवन काल है। वाज मीन्स थे, ए फ्रेंच फ्रांसीसी, नोवेलिस्ट मीन्स उपन्यासकार, एंड शॉर्ट स्टोरी राइटर और लघु कथा लेखक थे। मतलब अगर पूरे का अर्थ आप यहाँ से लेके यहाँ तक निकालेंगे एक वाक्य का, तो इसका अर्थ है अल्फोंस daudet एक फ्रांसीसी उपन्यासकार और लघु कथा, लघु कहानी लिखने वाले थे, लघु कहानी के लेखक थे। The last lesson, the last lesson is set in the days of, अब इसका है the last lesson, ये अंतिम पाठ इसका नाम है। The last lesson is set, set मतलब स्थापित हुआ, उपस्थित हुआ, यहाँ पे अर्थ इसका लिया जाएगा लिखा गया, निर्माण हुआ। इन द डेज दिनों में, ऑफ फ्रैंको प्रशियन वार मतलब फ्रांस और प्रशिया युद्ध के समय। और फ्रांस और युद्ध प्रशिया का युद्ध कब चला? 1870 से 1871।
तो लेखक ये, लेखक के बारे में ये है कि उसके अंतर्गत कि the last lesson is set in the days of Franco Prussian war. यह कहानी फ्रांस प्रसिया वार जो 1870 से 71 के मध्य चला उसके दौरान लिखी गई। In which France, in which जिसमें फ्रांस मीन्स फ्रांस वाज था defeated by Prussia, defeated means हराया हुआ, हराया गया, बाय प्रसिया, प्रसिया से, led by Bismarck, led by मतलब, लेड मतलब होता है नेतृत्व, लेड मीन्स नेतृत्व करना किसी चीज़ का। जैसे जब कोई क्रिकेट मैच होता है तो उसमें कप्तान उस टीम का क्या कर रहा होता है, नेतृत्व कर रहा होगा होता है। उसी तरह से जब कोई युद्ध होता है तो उसका एक सबसे सुप्रीम कमांडर होता है। तो उस यही कहना चाह रहे हैं कि प्रसिया जो है बिस्मार्क के नेतृत्व में, बिस्मार्क उस टाइम पे क्या थे, ये तानाशाह थे प्रसिया के, उनके नेतृत्व में प्रसिया ने फ्रांस को हरा दिया था। अब उसके आगे है प्रसिया, प्रसिया नाम है, देन तब, कंसिस्टेड स्थित था, स्थित था, प्रसार था उसका, फैला हुआ था, ऑफ व्हाट नाउ जो अब है, क्या है, आर मीन्स है, द नेशंस राष्ट्र, नेशंस है, ये नेशन मीन्स एक राष्ट्र होता है, नेशंस मीन्स कई राष्ट्र। अब फिर क्या है उसके आगे, of Germany, Germany, Poland and part of Austria. जब आप ये पढ़ रहे हैं तो ये भी जानने की कोशिश करें कि जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया इस समय कहाँ है नक्शे पर। आप नक्शा रखिए ज़रूर, क्योंकि आप ट्वेल्थ में पढ़ रहे हैं तो ये जानकारी आपको रखना ज़रूरी है। तो चलते हैं फिर से। Prussia then, Prussia means Prussia, then means तब, कंसिस्टेड मीन्स फैला हुआ था, उसका फैलाव था, ऑफ व्हाट नाउ जो अब है, आर मीन्स हैं, दो व्हाट नाउ आर जो अब हैं, द नेशंस राष्ट्र, Germany, Poland and part of Austria, Austria का कुछ भाग। कह रहे हैं कि जो इस समय जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया के कुछ भाग हैं उस पे उस टाइम पे प्रसिया का विस्तार था। यानी अन-, एक दूसरे भाव में अगर कहें तो प्रसिया का विस्तार इस समय के जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया के कुछ समय कुछ भागों पर था। इन दिस स्टोरी, इस कहानी में, द फ्रेंच, फ्रेंच डिस्ट्रिक्ट्स, फ्रांसीसी जिले, डिस्ट्रिक्ट्स मीन्स होता है जिला, ऑफ एल्सेक एंड लॉरेन, इसमें कह रहा है कि इन दिस स्टोरी, इस कहानी में फ्रांस के अल्सेक और लॉरेन के जिले have passed into, have passed means चले गए थे, हैव पास्ड मीन्स चले गए थे, इनटू, इनटू मतलब कहीं पे एक जगह से दूसरे जगह, एक अधिकार, एक व्यक्ति के अधिकार से दूसरे व्यक्ति के अधिकार में, इनटू मतलब चले जाना किसी के पास, हैव पास्ट मीन्स चले जाना, इनटू ये जोड़ने का काम कर रहा है कि किसी के पास ये जा रहा है। प्रसियन हैंड्स, प्रसिया के हाथों में। ये कह रहे हैं कि इन दिस स्टोरी, इस कहानी में फ्रांस के आल्सेक और लॉरेन के कुछ जिले प्रसिया के हाथों में चले गए थे। फिर आगे कह रहे हैं रीड द स्टोरी, इस कहानी को पढ़िए, टू फाइंड आउट, तो जानने के लिए, प्राप्त करने के लिए, व्हाट मीन्स क्या, इफेक्ट प्रभाव, दिस हैड इसका था, इसका क्या प्रभाव था, on the life, on life, on means पर होता है, लाइफ एट स्कूल, स्कूल के जीवन में या स्कूल काल के समय में या स्कूलों की व्यवस्था पर, ठीक है। तो इसका पूरा अर्थ हो जाएगा। देखिए शब्द, शब्द, सभी शब्दों का अर्थ आपको आना चाहिए, उसका आपकी भाषा में भावपूर्ण अर्थ क्या होता है वो आप जानेंगे, नहीं तो इसका एक एक शब्द मिलाकर के अर्थ निकालने तो कबो कबो अर्थ नहीं आएगा। तो आगे चलते हैं। देखिए इस, इसका एक, एक, एक भाव देखिए हमने आपको बता रहा हूँ कि इस कहानी को पढ़िए, क्या जानने के लिए, यह ये कह रहे हैं ये जानने के लिए कि स्कूल के जीवन पर, स्कूल व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा था, ये आप जानने के लिए इस कहानी को पढ़िए, यही ये कहना चाह रहे हैं। अगला है अबाउट द लेसन। अब तक आपने पढ़ा अबाउट द ऑथर, अब पढ़िए about the lesson. About the lesson देखते हैं, देखिए क्या कह रहे हैं ये, the last lesson, last lesson, last lesson written by, written means लिखा गया, ये राइट का थर्ड फॉर्म है, रिटन मीन्स लिखा गया, बाई मीन्स द्वारा, एक बाई होता है B U I, buy means होता है खरीदना, ये है क्या, बाई मीन्स द्वारा। अगला आगे है the last lesson written by, last lesson lesson written by means के द्वारा लिखा गया है। अल्फोंस daudet नैरेट्स इंगित करता है, इशारा करता है, बताता है, अबाउट द ईयर, 1870, 1870 के वर्ष के बारे में ये बताता है। ये लास्ट लेसन जो कहानी है ये 1870 के बारे में बताती है। ये जो कहानी अल्फांस daudet के द्वारा लिखी गई है लास्ट लेसन, ये 1870 के साल के बारे में बताती है। व्हेन, व्हेन मीन्स जब, द प्रशियन फोर्सेस, जब प्रशिया के फोर्स अंडर बिस्मार्क, अब तक आपने लेड बाई बिस्मार्क पढ़ा था, अब अंडर बिस्मार्क मतलब बिस्मार्क के नेतृत्व में, इसका भी अर्थ होगा बिस्मार्क के नेतृत्व में। जैसे आप एक, अ, फिल्मों में देखते होंगे या आम बोलचाल में रहता है कि, अ, पुलिस वाले फिल्म में बोलते हैं you are under arrest. Under arrest मतलब आप, आप जो है पुलिस के कस्टडी में आ गए हैं, ठीक है, उसके नेतृत्व में आ गए हैं, उसके अं-, दायरे में आप रहेंगे। उसी तरह से ये है अंडर बिस्मार्क, व्हेन मीन्स जब, the Prussian forces under Bismarck, Bismarck के नेतृत्व में, अटैक्ड, अटैक्ड मीन्स आक्रमण की, एंड कैप्चर्ड फ्रांस, और फ्रांस को अपने कब्जे में ले लिया। अब मैं पूरे का पूरा वाक्य आपका यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, इसका एक बार में अर्थ बताता हूँ मैं। The last lesson Alphonse daudet के द्वारा लिखा गया है। यह 1870 के वर्ष के बारे में जानकारी देता है जब बिस्मार्क के नेतृत्व में रस-, प्रशियन फोर्स ने फ्रांस पर आक्रमण करके उस पर कब्जा कर लिया था। द न्यू प्रशियन रूलर्स, नए प्रशिया के प्रशासक, शासन करने वाले, डिसकंटिन्यूड मतलब इसका अर्थ होता है, डिसकंटिन्यूड का अर्थ होता है रद्द कर दिए, जो जारी था उसको बंद कर दिए, रोक दिए। The teaching of French language, the teaching पढ़ाई, ऑफ मीन्स का, की, के, इसका अर्थ ये होता है फ्रेंच लैंग्वेज, फ्रांसीसी भाषा। नए प्रशिया के शासक फ्रांस की भाषा को पढ़ना पढ़ाना रोक दिए। इन द स्कूल, स्कूलों में, of Alsace and Lorraine, Alsace और लॉरेन के स्कूलों में उन्होंने, प्रशियन के नए शासकों ने फ्रांसीसी भाषा को पढ़ना पढ़ाना बंद कर दिया, पढ़ाना रोक दिया। द फ्रेंच टीचर्स, फ्रांसीसी अध्यापक, अध्यापक वर आस्क्ड, बोल दिया गया, कहा गया, टू लीव, छुट्टी पर जाने के लिए, फ्रांसीसी अध्यापकों को छुट्टी पर चले जाने के लिए कहा गया। जैसा कि आप ये आल्सेक पढ़ रहे हैं, अभी अभी आपने ऊपर पढ़ा जब आप लेखक के विषय में पढ़ रहे थे कि आल्सेक और लॉरेन पर कब्जा हो गया था। तो जब कब्जा हो गया था तो जो प्रशिया के जो भी रूलर थे, शासक थे, जो सेना थी, जो प्रशासन था उनका, उन्होंने कहा कि अब यहाँ पे जो हमारे कब्जे में आ गया है वहाँ पे फ्रांसीसी भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी और जो भी फ्रांस फ्रांसीसी अध्यापक हैं उनको छुट्टी पे भगा दिया, भगा ही दिया गया क्योंकि ज़बरदस्ती कब्जा किया था तो छुट्टी पर भेज दिया गया। उसी के बारे में ये कहानी है। आइए पढ़ते हैं कि लेखक क्या कहना चाह रहे हैं। तो आगे चलते हैं। I started for school very late. I started for school very late. I means मैं, स्टार्टेड शुरू किया, शुरू किया मतलब चला, जैसे घर से आप स्कूल के लिए जाते हैं वैसे उसी के लिए कह रहे हैं started for school. I started मैं शुरू किया, फॉर स्कूल स्कूल के लिए, वेरी मीन्स बहुत, लेट मीन्स देर से, दैट मॉर्निंग उस सुबह, दैट मीन्स उस होता है, जैसे दैट मीन्स वह दूर के लिए इंगित किया जाता है, ऐसे है कि ये पुरानी बात ना बता रहे हैं वो लेखक, तो वही है कि मैं उस सुबह देर से स्कूल के लिए चला, ठीक है, घर से चला। And was in great dread, and means और, वाज मीन्स था, इन ग्रेट, इन मतलब में, ग्रेट मीन्स बड़ा महान, ठीक है, ड्रीड मीन्स यहाँ पे भय है, ड्रीड का अर्थ है भय, फियर जो आप जानते हैं उस तरह से नॉर्मल, उसका अर्थ है ड्रीड मीन्स भय। Of a scolding, of means का, ए स्कोल्डिंग डांट, जो डांट पड़ती है स्कूलों में उसके लिए। स्पेशली, स्पेशली मतलब विशेष रूप से, जिसे नहीं कहते हैं कि एक आप बहुत स्पेशल समझ रहे हैं क्या अपने आप को, तो वही है विशेष रूप से। तो ये लेखक कह रहे हैं कि मैं उस दिन बहुत देरी से स्कूल के लिए रवाना हुआ और मुझे इस बात का बहुत भयानक डर था, बहुत बड़ा डर था डांटे जाने का, विशेष रूप से बिकॉज मीन्स क्योंकि mister Hamel, mister Hamel had means had said कह चुके थे, बोले थे, हैड सेड ये पास्ट के लिए जो है हेल्पिंग वर्ब प्रयोग की जाती है, हैड सेड कहे थे, दैट कि ही वुड क्वेश्चन, वह ही मीन्स वह, वुड मीन्स वुड क्वेश्चन, यह ये भूतकाल की बात चल रही है तो उस समय के लिए भूतकाल में जो भविष्यकाल होता है, ठीक है ना, जैसे ये घर के लिए चले, पुराने समय की बात में ये घर के लिए पहले घर के लिए चले, फिर इसके बाद ये सोच रहे हैं कि हमें ये कह चुके हैं, तो would question, he would question वो पूछेंगे, अस मीन्स हमसे, ऑन पार्टिसिपल, पार्टिसिपल पर, जैसे जब आप ग्रामर पढ़ते हैं तो उसमें पार्टिसिपल आता है, वही वो कह रहे हैं।
ये कह रहे हैं कि जब मैं घर, मैं उस दिन उस सुबह को घर से बहुत लेट स्टार्ट किया और मुझे डांटे जाने का, इस बात के लिए विशेष रूप से डांटे जाने का मुझे डर था कि मिस्टर हैमल ने कहा था कि वह क्वेश्चन पूछेंगे पार्टिसिपल के बारे में, क्वेश्चन पूछेंगे, पार्टिसिपल पर क्वेश्चन पूछेंगे। And I did not, and means और, आई डिड नॉट मैं नहीं, नो मीन्स जानता, द फर्स्ट वर्ड पहला वर्ड, पहला शब्द, और मैं एक शब्द नहीं जानता था, उसका पहला शब्द नहीं जानता था, अबाउट देम कि पार्टिसिपल क्या होता है, और इनको मालूम ही नहीं था कि पार्टिसिपल क्या होता है, पहला शब्द क्या होता है, यही कह रहे हैं। फॉर ए मोमेंट एक क्षण के लिए, फॉर मीन्स के लिए, ए मोमेंट एक क्षण, आई थॉट मैंने सोचा, ऑफ रनिंग अवे भाग जाने का, एंड मीन्स और, स्पेंडिंग, स्पेंड मीन्स होता है व्यतीत करना, स्पेंड मीन्स व्यतीत करना, व्यतीत करना, स्पेंडिंग बिताने का, the woods the day, spending the day दिन, आउट ऑफ डोर्स घर से बाहर। एक क्षण के लिए मैं भाग जाने का और घर के बाहर, आउट ऑफ डोर्स मतलब घर के बाहर समय बिताने का, दिन बिताने का सोचा। इट वाज सो वार्म, ये बहुत गर्म था। इट मीन्स यह, वाज मीन्स था, सो वार्म, सो अधिक के लिए होता है। जैसे बोलते हैं normal thank you so much, तो थैंक यू तो नॉर्मल है कि हाँ धन्यवाद, सो उसमें अधिकता के लिए होता है कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह से है it was so warm, warm, लेकिन दिन क्या था, बहुत गर्म था। आगे है सो ब्राइट, बहुत ज़्यादा चमकीला। The birds were chirping, the birds means चिड़िया, चर्पिंग मीन्स चहचहाना, चर्पिंग चहचहाना, चहचहा रहे थे। At the edge, edge means किनारा होता है, एज मीन्स किनारा, ऑफ मीन्स का, द वुड्स जंगल, वुड्स मीन्स जंगल होता है, ठीक है। फॉरेस्ट तो जंगल आप जानते ही हैं, वुड्स मीन्स मतलब भी जानिए कि चिड़िया, चिड़िया मतलब बहुत सी चिड़िया, ये कह रहे हैं बर्ड्स है ना, बहुत सी चिड़ियाएँ जो है जंगल के किनारों पर चहचहा रही थी। एंड मीन्स और, इन द ओपन फील्ड खुले खेतों में, इन द मतलब इन द ओपन, द निश्चित करता है, किसी के आगे जब दा लगता है तो वो निश्चित कर देता है। और खेतों में फील्ड बैक मतलब पीछे खेतों में, वो कह रहे हैं इनके आगे क्या था, ये जहाँ ये खड़े थे या उपस्थित थे वहाँ से ये अपने विचार को कह रहे हैं, अपनी बात को कह रहे हैं कि जंगलों में, जंगल के किनारे पर चिड़िया बहुत चहचहा रही थी। एंड मीन्स और in the open field back और पीछे खुले खेतों में, of saw mill, saw mill means, saw mill मतलब होता है चारा mill. The Prussian soldiers, Prussian soldiers Prussia के फौजी, फौजी, फौजी होता है, ठीक। सोल्जर्स मीन्स सिपाही कह लीजिए, फुल फौजी कह लीजिए। वर मीन्स थे। ड्रिलिंग, ड्रिलिंग का मतलब होता है, अगर ड्रिल हो खाली तो ड्रिल मतलब होता है अभ्यास, अभ्यास ही किसका अभ्यास, युद्ध का अभ्यास। फौजी लोग क्या करेंगे, युद्ध का अभ्यास करेंगे। तो ये कह रहे हैं कि the birds were chirping at the edge of woods, चिड़िया जो है जंगल के किनारों पर चिड़िया चहचहा रही थी, शोरगुल कह रही थी। And the open field back of the saw mill the Prussian soldier were drilling, और पीछे खुले खेतों में, किसके खुल और खेतों में किसके पीछे, चारा मिल के पीछे खेतों में प्रसिया के फौजी युद्धाभ्यास कर रहे थे, युद्ध का अभ्यास कर रहे। इट वाज, इट मीन्स यह, वाज मीन्स था, all much more, all means सब, ऑल मीन्स पूरा, सब, मच मोर ज़्यादा अधिक, टेम्पटेटिंग, टेम्पटेटिंग का अर्थ होता है आकर्षक, टेम्पटेटिंग, टेम्पटिंग, ठीक है, चार्मिंग, चार्मिंग आकर्षक। देन मीन्स तुलना में, the rule for participle, the rule नियम, फॉर पार्टिसिपल, पार्टिसिपल के नियम से, ये है, ये सब पार्टिसिपल के नियमों से अधिक आकर्षक था। यानी ये कह रहे हैं कि इनका मन बहक रहा था कि ये जा कर के जंगल में घूमें और जो युद्धाभ्यास हो रहा है वहाँ जाएं, देखें कि कैसे फौजी युद्धाभ्यास कर रहे हैं। यही ये कह रहे हैं कि ये चीज़ें पार्टिसिपल के नियमों से अधिक आकर्षक थी। बट, बट मीन्स लेकिन, I had the strength, but I had मेरे पास था, थी, था बोलिए या थी, द स्ट्रेंथ शक्ति, स्ट्रेंथ मीन्स पावर, ठीक है, टू रेजिस्ट, रेजिस्ट मीन्स प्रतिरोध करने की, प्रतिरोध करना। जैसे आप रेजिस्टेंस पढ़ते होंगे फिजिक्स में, यही है रेजिस्ट। बट मीन्स किंतु I had the strength to resist, लेकिन मेरे पास प्रतिरोध की, रुकने की शक्ति थी। एंड और हरीड ऑफ टू स्कूल, और मैं स्कूल के लिए और तेज़ी से भागा, और तेज़ी से भागा। आगे चलते हैं। हम्म, तो यहाँ से आगे बढ़ते हैं। When I passed, when means जब, I passed the town hall there was a crowd in front of the bulletin board. हाँ, तो देखते हैं इसका अर्थ। When means जब, आई पास्ड मैं गुजरा, the town hall, town hall सभागार के, सभागार के, सभागार से होकर गुजरा। देयर वाज ए क्राउड, वहाँ भीड़ थी। देयर मीन्स वहाँ, वाज मीन्स थी, ए क्राउड एक भीड़ थी। In front of, in front of ये अकेले आता है कहीं पे, इतना शब्द जो है इन फ्रंट ऑफ अकेले आता है। इन फ्रंट ऑफ मीन्स होता है सामने, ठीक है। The bulletin board, bulletin board जैसे समाचार आता है तो सुबह की बुलेटिन, शाम की बुलेटिन, तो ये सूचना पट, ठीक है ना। इसी तरह से ये क्या है, सूचना पट, सूचना बोर्ड जो था जिस पे नोटिस बोर्ड स्कूलों में आपके लगा है, नोटिस बोर्ड, उसी तरह से। तो ये कह रहे हैं when I passed the town hall, जब मैं सभागार के सामने से पहुंचा, देयर वाज ए क्राउड, वहाँ एक भीड़ थी, in front of the bulletin board, सूचना पट के, नोटिस बोर्ड के सामने। ये कह रहे हैं कि जब मैं टाउन हॉल से, मैं सभागार से होकर गुजरा तो देखा कि वहाँ सूचना पट के, नोटिस बोर्ड के सामने एक भीड़ थी। For the last, for means के लिए, द लास्ट टू इयर्स, पिछले दो साल, all our bad news, all means सभी, आवर बैड न्यूज हमारे बुरे समाचार, हैड कम आए थे, फ्रॉम देयर वहाँ से। पिछले दो सालों से सारे सम-, बुरे समाचार, हमारे सारे बुरे समाचार वहाँ से आए थे। ये यही कहना चाह रहे हैं कि जो भी बुरे समाचार, अब युद्ध में ये गुलाम हो गए थे तो सारे समाचार इनके लिए बुरे ही थे। तो जो भी सूचना आती थी सब सूचना यहीं से इनको मिली थी। आगे है द लॉस्ट बेल्ट बैटल, हारे हुए युद्ध की। लॉस्ट मीन्स खो जाना, हारना, बैटल्स हारे हुए युद्धों की। द ड्राफ्ट, ड्राफ्ट मीन्स होता है क्या? किसी चीज़ का खाका, किसी चीज़ का प्रतिरूप, आसान भाषा में कहें तो योजना, हारे हुए युद्ध, योजनाएं। द ऑर्डर्स, जैसे अब आप यहाँ पे भी देख सकते हैं सेना में भर्ती के आदेश संबंधी समाचार, वही योजना, ठीक है। तो इस यह है the order of commanding officer, the orders of commanding officer मतलब जो सेना के अधिकारी थे उनके आदेश, सेना के अधिकारियों के आदेश। And I thought, and I thought to myself, और मैंने सोचा, without stopping, without means and I thought means सोचा, टू माई सेल्फ मतलब स्वयं से, स्वयं से ही सोचा, विदाउट स्टॉपिंग, विदाउट मीन्स के बिना, बिना होता है, ठीक, स्टॉपिंग मीन्स रुके हुए, मैं बिना हुए रुके हुए सोचा, what can be matter now, what means क्या, कैन बी हो सकता है, the matter now, matter means मामला, नाउ मीन्स अब, अब क्या मामला हो सकता है, देन मीन्स तब, as I hurried by a pass fast as I could go, then means तब, आई एज आई हरीड मैं जल्दी में, हरीड मीन्स जल्दी में, बाई एज फास्ट जितना, बाई एज फास्ट मतलब जितना हो सकता था तेज, जितना तेज हो सकता था, एज आई कुड गो मैं चला, देन मीन्स तब, एज आई हरीड जितना मैं चल सकता था, जितना तेज़ी से मैं चल सकता था, बाई एज फास्ट जितना तेज, I as I could go मैं गया। The blacksmith, the blacksmith Wachter, एक ब्लैक स्मिथ मतलब होता है लोहार, और एक होता है gold smith, gold smith means होता है सुनार, ठीक है। ब्लैक लोहा क्या होता है, काले रंग का होता है, उसे याद करिए ब्लैक स्मिथ। लोहार वाक्टर, वाक्टर नामक लोहार, हु मीन्स जो, वाज देयर वहाँ था, वेक्टर नामक लोहार जो वहाँ था, with his apprentice, with his apprentice, with means साथ, हिज अप्रेंटिस, अप्रेंटिस मतलब होता है जो शुरू शुरू में स्टार्ट किए करते हैं, सीख, सीखते हैं, ठीक है, प्रैक्टिस करते हैं, प्रैक्टिशनर जो होते हैं, प्रशिक्षु, ठीक है। यहाँ पे जो प्रशिक्षु शब्द आया है, अप्रेंटिस मीन्स प्रशिक्षु, जो शुरू शुरू में सीखते हैं, कहीं पे ट्रेनिंग शुरू में लेते हैं, वही है। हु वाज देयर, जो वहाँ था, वेक्टर नामक लुहार जो वहाँ था, विथ अपने प्रशिक्षुओं के साथ वहाँ था, वेक्टर नामक लोहार अपने प्रशिक्षुओं के साथ वहाँ था। रीडिंग द बुलेटिन, वो सूचना को पढ़ रहा था, वो समाचार को पढ़ रहा था। Called after me, after me मतलब यहाँ होगा मुझसे पीछे से, जब ये गुजर गए तो वो पीछे से चिल्लाया, जब ये सूचना पट से गुजरते हुए आगे बढ़ गए तो वो पीछे से चिल्लाया, बोला don't go so fast, do not go so fast, इतना तेजी, डू नॉट मीन्स मतलब नहीं, गो जाओ, सो फास्ट इतना तेजी से, इतना तेजी से मत जाओ। बब, तो बब का अर्थ यहाँ पे ये लड़के के लिए है, बॉय के लिए है, बच्चे इतना तेजी से मत जाओ। You will get to your school in plenty of time, you will get तुम्हारे, यू विल मतलब तुम जाओगे, गेट टू योर स्कूल तुम्हारे स्कूल, तुम स्कूल जाने के लिए, in plenty of time, plenty of time मतलब ढेर सारा समय। एक लोहार इनसे बोला कि बच्चे इतना तेज़ी से मत जाओ, तुम्हारे पास स्कूल पहुंचने के लिए ढेर सारा समय है। अब आगे बढ़ते हैं। आई थॉट मैंने सोचा, ही वाज, ही मीन्स वह, वाज मीन्स था, मेकिंग फन मजाक बना रहा, ऑफ मी मेरा, मैंने सोचा कि वह मेरा मजाक बना रहा है। And reached Mister Hamel's little garden, and means और, रीच्ड मीन्स पहुंच गया, Mister Hamel's little garden, Mister Hamel के छोटे बगीचे में, all about all out of breath हाँफते हुए, ये हाँफते हुए लेखक कह रहे हैं कि मैं हाँफते हुए या तेज सांस लेते हुए मिस्टर हैमल के बगीचे में पहुंच गया। यूजुअली सामान्य रूप से, यूजुअली मतलब होता है सामान्य रूप से, व्हेन मीन्स जब, स्कूल बिगेन, स्कूल शुरू हो जाता था। देयर वाज, वहाँ था, ए ग्रेट बस्टल, तेज शोरगुल। ग्रेट मीन्स महान, बड़ा, ज़्यादा, अधिक, ठीक है, जहाँ जैसा भाव लगे वो लगाना चाहिए। यहाँ पे होगा देयर मीन्स वहाँ, वाज मीन्स था, ए ग्रेट एक बहुत ज़्यादा, बस्टल मीन्स शोरगुल, बस्टल मीन्स शोरगुल होता है। विच मीन्स जो, could be heard, which means जो, कुड बी सुना जा सकता था, कुड बी मतलब सकता था, हर्ड मीन्स सुना, कुड बी हर्ड जो सुना जा सकता था। आउट इन द स्ट्रीट, जो स्ट्रीट में सुना जा सकता था। फिर से देखिए, विच कुड बी हर्ड सुना जा सकता था। ये कुड बी इसलिए आता है, ये क्या है, हेल्पिंग वर्ब की तरह आता है किसी भी क्रिया के आगे, ठीक है, उसकी सहायता करता है, उसका अर्थ पूरा करने में सहायता करता था, करता है। तो जैसे है विच कुड बी हर्ड सुना जा सकता था, आउट मीन्स बाहर, इन द स्ट्रीट गली में, ठीक है, सड़क पर या गली में। द ओपनिंग खुलना, एंड क्लोजिंग ऑफ डेस्क खुलना और बंद होना डेस्क का, डेस्कों का खुलना, डेस्क से है तो बहुवचन है, डेस्कों का खुलना और बंद होना। लेसन रिपीटेड पाठों का दोहराया जाना। इन यूनिजन, अब यूनिजन का देखिए अर्थ है यहाँ पे, यूनिजन का अर्थ होता है एक साथ, एक साथ। जैसे यूनियन होता है, यूनियन मीन्स होता है संगठन, ये यूनिजन है एक साथ, पाठों का एक साथ दोहराया जाना, ठीक है, रिपीट मतलब बार बार दोहराया जाना। वेरी लाउड बहुत तेज, विथ मीन्स साथ, our hand over, our hand over our ear to understand but better, ये कह रहे हैं with our, with our hands over, with our hand, with our hand मतलब ऊपर, ओवर मीन्स ऊपर। वो कह रहे हैं कि विथ आवर हैंड हमारे हाथ, हाथ क्या रहते थे, ओवर आवर ईयर्स अपने हमारे कान के ऊपर, टू अंडरस्टैंड जो अंडरस्टैंड मतलब समझने के लिए, बेटर मीन्स समझने के लिए या याद होने के लिए, बेटर मीन्स बेहतर, बेटर मीन्स बेहतर। तो हमारे कान जो हमारे कान के ऊपर होते थे ताकि हम और अच्छा याद कर पाएँ, ठीक है। ऐसे बचपन में जब गिनती या पहाड़े बच्चों को सिखाए जाते हैं स्कूलों में, तो इसी तरह से शोरगुल होता है, इसी तरह का माहौल होता है। तो ये लेखक जो है डुडे जी यही बताना चाह रहे हैं कि क्या माहौल होता था। And the teachers, and the teachers और अध्यापक के great ruler rapping on the table, और and the teachers great ruler rapping, ruler means पैमाने, रैपिंग, रैपिंग मतलब होता है फैलना, रैप जैसे रैपर होता है ना, रैपर, रैपर होता है, लगाते हैं गिफ्ट वगैरह के ऊपर, यही है रैपिंग। रैपिंग का मतलब फैलाना, फैलाना, ठीक है। ऑन द टेबल, और अध्यापक के पैमानों का टेबल पर फैल जाना। आगे है बट नाउ, लेकिन अब it was also still, still मतलब स्थिर, बट मीन्स लेकिन, नाउ मीन्स अब, इट वाज ऑल ये सब, सो स्टिल बहुत शांत था। आई हैड काउंटेड, मैंने ध्यान लगाया, मैंने ध्यान दिया, काउंटेड मतलब ध्यान दिया, काउंट मतलब होता है गिनना, यहाँ पे अर्थ आएगा ध्यान दिया। On the commotion, on the commotion to get my desk, on the commotion means I had counted, मैंने ध्यान लगाया, ऑन द कमोशन शोर में, शोरगुल में, ठीक है, हल्ले गुल्ले में, यहाँ कमोशन मीन्स हल्ला गुल्ला होगा। टू गेट प्राप्त हो जाना या चले जाना, टू माय डेस्क, मैं इस हल्ले गुल्ले में अपने बेस्ट, अपने डेस्क की ओर जाना चाहा। विदाउट बीइंग सीन, बिना देख, देखे हुए, मैं बिना दिखाई दिए इस शोरगुल में अपने डेस्क में पहुंचना चाहा, डेस्क के पास या डेस्क में पहुंचना चाहा। But of course, but means लेकिन, ऑफ कोर्स निश्चित रूप से, दैट डे उस दिन, एवरीथिंग प्रत्येक चीज़, प्रत्येक वस्तु, had to be, had to be होना, ठीक है, एज क्वाइट इतना शांत, एज संडे मॉर्निंग जैसे कि ये रविवार की सुबह हो। बट ऑफ कोर्स लेकिन निश्चित रूप से, that day everything had to be as quiet as Sunday morning, लेकिन निश्चित रूप से उस दिन की सुबह इतनी शांत थी जैसे कि यह रविवार की सुबह हो। द the window I saw my classmate. मैंने थ्रो मीन्स हो करके, द विंडो खिड़की से, मैंने खिड़की से झांका, आई सॉ मीन्स देखा या झांका, माय क्लासमेट्स मेरे सहपाठियों को, मैंने मेरे सहपाठियों को खिड़की से देखा। Already in their places, already मतलब पहले से ही, इन देयर उनके, प्लेसेस मीन्स स्थानों पर, मैंने खिड़की से अपने साथ पढ़ने वालों को, अपने सहपाठियों को उनके स्थानों पर पहले से मौजूद देखा। एंड मीन्स और, mister Hamel, mister Hamel walking means टहल रहे थे, वॉकिंग अप मतलब इधर से उधर टहल, टहलना, एंड डाउन वॉकिंग अप टहल रहे थे, and down with terrible iron, down with his terrible iron अपने भयानक iron ruler under his arm. एक एक शब्दों का अर्थ देखिए पहले। द मीन्स थ्रो मीन्स होकर, सॉरी यहाँ से देखते हैं, एंड मीन्स और, mister Hamel walking means walking up means टहल रहे थे, and down with his terrible iron ruler under his arm, down means नीचे, विथ हिज टेरिबल आयरन अपने भयानक डंडे के साथ, under his arm, under means नीचे, हिज आर्म मीन्स अपने भुजाओं में, और उनके हाथ के नीचे हमने भयानक उन डंडे को, उनके भयानक डंडे को दबाए हुए मिस्टर हैमल टहल रहे थे। फिर से यहाँ से देखते हैं दो से ले, ठीक है, हमने, मैंने अपने खिड़की से अपने सहपाठियों को अपने स्थान पर ऑलरेडी पूर्व से ही, पहले से ही उनके स्थान पर मौजूद देखा, और मिस्टर हैमल भयानक या भयावह डर पैदा करने वाली छड़ी को अपने उनकी भुजाओं के नीचे दबाए हुए टहलते हुए देखा। I had to open, I had to open the door, I had to open मुझे खोलना पड़ा, आई हैड टू ओपन मुझे खोलना पड़ा, द डोर दरवाज़ा, एंड गो और जान, go in before everybody, and I had to open the door मुझे दरवाज़ा खोलना पड़ा, एंड मीन्स और, go in before everybody, go in before मतलब गो मीन्स जाना, इन बिफोर मतलब सामने से, एवरीबडी हर व्यक्ति के, लेकिन मुझे हर व्यक्ति के सामने से जाना पड़ा। You can imagine how, you can imagine how I blushed and how frightened I was. आप, यू मीन्स आप, कैन मीन्स सकते हो, इमेजिन मीन्स कल्पना करना, हाउ मीन्स कितना, आई ब्लश्ड मैं शर्मिंदा था। एंड how frightened, कितना भयभीत था। I was, मैं था। आप कल्पना कर सकते हैं कि मैं कितना शर्मिंदा और कितना अधिक डरा हुआ था। आगे बढ़ते हैं। But, but nothing happened. But means लेकिन, नथिंग मीन्स कुछ भी, नथिंग मीन्स मतलब होता है कुछ नहीं, हैपेंड मीन्स घटित हुआ या हुआ, लेकिन कुछ नहीं हुआ। Mister Hamel, mister Hamel saw me, मुझे देखे, सॉ मीन्स देखे, मी मीन्स मुझे, एंड सेड और कहे, वेरी काइंडली, बहुत दयालुता के साथ, लेकिन कुछ हुआ नहीं। इनका कहने का मतलब यह है कि ना इनको डांट पड़ी उस टाइम तक, ना मार पड़ी, इनके साथ कोई घटना नहीं हुई। फिर आगे कह रहे हैं mister Hamel saw me, mister Hamel ने मुझे देखा, एंड सेड वेरी काइंडली, और बहुत दयालुता से बोले, go to your place, go means जाओ, टू योर अपने, प्लेस मीन्स स्थान पर, क्विकली, क्विक मीन्स होता है जल्दी। तो मिस्टर हैमल ने दयालुता से मुझे देखा और मुझे मेरे स्थान पर जल्दी पहुंचने के लिए कहा। लिटिल फ्रेंच, छोटे फ्रांसीसी। मिस्टर हैमल ने दयालुता से मुझे मुझे देखा और दयालुता से कहा, अपने स्थान पर जाओ छोटे फ्रांसीसी। We were beginning without you, we मतलब हम, वर मीन्स थे, बिगिनिंग मीन्स आरंभ कर रहे, विदाउट मीन्स बिना, यू मीन्स तुम्हारे। मिस्टर हैमल्स आगे कह रहे हैं कि हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे, या कुछ भी वो काम, बोलने वाला काम या पढ़ाने वाला काम। तो मिस्टर हैमल कह रहे हैं लेखक से कि हम तुम्हारे बिना ही शुरू करने वाले थे। आगे है आई जम्प्ड, आई मीन्स मैं, जम्प्ड मीन्स कूदा, over the bench, over means ऊपर से, the bench means bench, and sat down, and means और, सैट मीन्स बैठ गया, सेट डाउन मतलब बैठ गया। नॉर्मली जैसे आप कहते हैं क्लास में आप बोलते होंगे सिट डाउन, तो ये प्रेजेंट के लिए है, सेट डाउन ये भूतकाल के लिए, क्योंकि ये सारी बातें पुरानी बातें कही जा रही हैं, भूतकाल की बातें कही जा रही हैं। आगे इसमें है देखिए, एट माई डेस्क, अपने डेस्क पर। I jumped over the bench, मैं बेंच के ऊपर से कूद गया, and sat down at my desk, और अपने डेस्क में बैठ गया। Not till then, not till then अब तक। When I had got, when means अब, आई हैड गॉट मुझे, I had got a little over my fright, माई फ्राइट मैंने देखा, ओवर माई फ्राइट मतलब वो देखे, डिड आई सी वो क्या देखे, दैट मीन्स कब, दैट मीन्स कि आवर टीचर हमारे अध्यापक, had on his beautiful green coat, had means था, थी, थे, on his beautiful green coat अपने हरे सुंदर सुंदर हरे कोट में थे। मैंने सिर उठाकर, हल्के से सिर उठाकर, फ्राइट मतलब होता है कि हल्का सा सिर उठाकर के झांकना, ठीक है, ताकि हमें कोई देखते हुए देख ना ले, ऐसा ऐसा प्रयास करना, ठीक है। तो इसमें है आगे डिड आई सी मैंने क्या देखा, दैट मीन्स कि आवर टीचर हमारे अध्यापक, had on his beautiful green coat अपने सुंदर हरे कोट में थे, his frilled shirt, his frilled shirt, frilled मतलब झालरदार, सुंदर, सुंदरता का सुंदर शर्ट है, फ्रिल्ड मतलब झालरदार। And the little black, and means और, the little black black silk cap और सिल्क की एक छोटी कैप पहने हुए थे, टोपी पहने हुए थे। ऑल एम्ब्रॉयडर्ड, ऑल एम्ब्रॉयडर्ड मतलब सब में क्या हुआ था, नक्काशी की हुई थी। जैसे आ, हमारे यहाँ कहते हैं कि उसमें नक्काशी की की हुई है, कोई धागे से उसे सिलाई करके उस पर सुंदर सुंदर चित्र बनाए रहते हैं या डिजाइन बनी रहती है, उसी को ऑल एम्ब्रॉयडर्ड मतलब पूरी तरह से नक्काशी की, की हुई। दैट जो, ही मीन्स वह, नेवर मीन्स कभी नहीं, और मीन्स पहनते थे, एक्सेप्ट मीन्स अलावा, बजाय, ऑन द इंस्पेक्शन अवसर पर, ऑन इंस्पेक्शन मतलब सभा हो, सभा या मीटिंग, एंड प्राइज डेज पुरस्कार वाले दिनों में। तो लेखक कह रहे हैं कि हमने मिस्टर हैमल्स को देखा कि वह हरे सुंदर हरे शर्ट में शर्ट सुंदर कोट पहने थे, झालरदार शर्ट पहने थे और ब्लैक कलर की, ब्लैक काले रंग की सिल्क वाली टोपी धारण किए थे, टोपी पहने थे, जो पूरी तरह से या चारों तरफ से नक्काशी की हुई थी। और ये सब चीज़ें वह मिस्टर हैमल की बात कर रहे हैं, और ये सब चीज़ें वह किसी विशेष समारोह और पुरस्कार वाले दिनों के अलावा नहीं पहनते थे। इसका मतलब कि वो मिस्टर हैमल्स हरा कोट, काले रंग की टोपी जो नक्काशी की हुई थी, काले रंग की टोपी, ये पुरस्कार वाले दिनों में और किसी समारोह में ही पहनते थे। बिसाइड्स, बिसाइड्स मीन्स बजाय, के अलावा, बिसाइड्स के अलावा, इसके अलावा, द होल मीन्स संपूर्ण, पूरा, होल मीन्स पूरा, स्कूल मीन्स स्कूल, सीम्ड दिख रहा था, प्रतीत हो रहा था, सो स्ट्रेंज बहुत अधिक अद्भुत, स्ट्रेंज मीन्स अद्भुत होता है, डरावना होता है, भयानक भी होता है, एंड सोलेम और शांत। मतलब लेखक कहना चाह रहे हैं कि मिस्टर हैमल्स के अलावा स्कूल में सब कुछ बहुत भयानक और शांत दिखाई दे रहा था। बट मीन्स लेकिन, द थिंग दैट सरप्राइज्ड जो आश्चर्यचकित की, मी मतलब मुझे, लेखक को, मोस्ट मीन्स सबसे अधिक, was mean was to see, was means था, टू सी देखने को। लेखक कह रहे हैं लेकिन सबसे अधिक जो चीज़ मुझे देखने, देखकर आश्चर्य हुआ, क्या देखकर आश्चर्य हुआ? On the back bench, on the back benches, on means पर, द बैक पीछे के बेंचों पर, that were always empty, that means जो, वर मीन्स थी, ऑलवेज मीन्स सदैव हमेशा, एम्प्टी मीन्स खाली। लेकिन मुझे ये चीज़ देख कर के ज़्यादा आश्चर्य हुआ कि पीछे की बेंचें जो हमेशा खाली रहती थी उस पर क्या हुआ? The villages, the village people, गांव के लोग, सीटिंग मीन्स बैठे हुए थे, क्वाइटली मीन्स शांति से, लाइक आवर सेल्फ हमारी तरह। लेखक को हमेशा से पीछे की जो बेंचें खाली रहती थी उन पर गांव वालों को शांति से बैठकर, बैठे हुए देखकर आश्चर्य हुआ। ओल्ड हाउजर, ओल्ड हाउजर With his three cornered hat, एक बूढ़ा जो तिकोनी हैट पहने हुए था जिसमें तीन कोने थे। एक बूढ़ा तीन कोने वाली टोपी पहने हुए था। द फॉर्मर मेयर, भूतपूर्व मेयर, जैसे गांव का प्रधान होता है ऐसे शहरों का मेयर होता है, पूरे शहर का। गांव का जैसे प्रधान होता है उसी तरह से शहर में मेयर होता है। द फॉर्मर पोस्ट मास्टर, भूतपूर्व पोस्ट मास्टर, पोस्टमैन, डाकिया, एंड मीन्स और सेवरल अदर बिसाइड्स, इसके अलावा और कई लोग। एवरीबडी, प्रत्येक व्यक्ति, लुक्ड सैड, दुखी दिखाई दे रहा था। एंड मीन्स और Hauser had brought an old primer, और बूढ़ा एक पुरानी, हाउजर मीन्स बूढ़ा, हैड ब्रॉट लाया था, एन ओल्ड प्राइमर, एक पोथी लाया था, थम्ड जिसपे अंगूठे के छाप लगे थे, एट द एज किनारों पर। बूढ़ा एक पुरानी पोथी लाया था जिसके कोने पर अंगूठे के निशान लगे थे या पलटने से काले धब्बे लग गए थे उंगलियों के। And he held it open, और वह उसे खुले हुए पकड़ा था, ऑन हिज नी, अपने घुटनों के बीच, और वह उसे अपने घुटनों के बीच खुले हुए पकड़ा था। With his great expels spectacles, with his great spectacles, उसके बड़े बड़े चश्मे लाइंग पड़े हुए थे। Across means across the pages, across means are पार होता है, द पेजेस पन्नों के बीच। तो कह रहे हैं कि हाउजर एक पुरानी पोथी लाया था, बाल पोथी लाया था, and held it open on his knees, और उसे अपने घुटनों के बीच खुले हुए पकड़े था। उसके बड़े चस बड़े बड़े चश्मे या बड़े चश्मे, बड़ा चश्मा उन खुले हुए पन्नों के बीच पड़ा था। तो मित्रों, ये आज का सेगमेंट था। हम आपको अगले वीडियो में इसके आगे की जो है कहानी बताएंगे। आपको अगर ये हमारा अध्यापन अच्छा लगे तो हमारा समर्थन कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।